हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, गुड मॉर्निंग। और आप सब लोग कैसे हो? आई होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। तो दोस्तों, हो गया है सुबह और सुबह के बज गए हैं चार। अभी मैं सो के उठ गई हूँ, बिस्तर समेट के रख देंगे, उसके बाद में फिर दरवाज़ा खोलेंगे। और हाँ दोस्तों, अभी बहुत अंधेरा, चार बज रहा है ना, इसीलिए बहुत अंधेरा देख सकते हो, पूरा दिखा रहे हैं, पूरा अंधेरा अंधेरा बाहर दिख रहा है। और दूर दूर जो लाइट जल रही हैं वही सब थोड़ा दिखाई दे रही हैं, बाकी बहुत अंधेरा है दोस्तों। तो यहाँ का दरवाज़ा खोलेंगे और उसके बाद में फिर अपना काम करेंगे चालू। तो दोस्तों, सुबह में सबसे पहले मैं उठती हूँ, माता जी का पूजा करती हूँ, दर्शन लेती हूँ, उसके बाद फिर काम अपना चालू करती हूँ। तो दर्शन वर्शन कर लिए हैं, तब फिर बिस्तर बटोरे हैं। तो यहाँ पे देखिए, पहले बर्तन निकालेंगे, भिगाएंगे और उसके बाद में फिर झाड़ू लगाएंगे। तो दोस्तों, सुबह में अगर चार बजे उठ जाओ या फिर पाँच बजे उठ जाओ, अपना काम करो तो जल्दी से काम हो जाता है। पूरे दिन और दूसरा काम आप कर सकते हो, क्योंकि सुबह काम जल्दी होता है, जितना ही जल्दी हो जाएगा उतना जल्दी आपको थोड़ा सा आराम मिल जाएगा। वैसे तो फ़िलहाल हम लड़कियों को जल्दी आराम नहीं मिलता, क्योंकि पूरे दिन काम करना ही रहता है। सुबह में उठो चार बजे, खाना बनाओ, खिलाओ, फिर दोबारा बर्तन धुलो, झाड़ू लगाओ, सबका कपड़ा धुलो, फिर नहाओ, कपड़ा धुलो, उसके बाद खाना खाओ, पूजा वूजा करके फिर उसके बाद में फिर दूसरे काम पे लग जाओ। तो दोस्तों, बहुत सारा काम दिन में रहता है, इसीलिए जल्द उठना चाहिए। और जल्द उठेंगे तो आपके शरीर के लिए भी अच्छा रहेगा। काफ़ी ज़्यादा नहीं सोना चाहिए लेट तक, और लड़कियों को अक्सर करके नहीं लेटना चाहिए काफ़ी देर तक, क्योंकि लड़कियों को दूसरे के घर जाना रहता है। अभी शादी हो जाएगी हमारे, दूसरे के घर हम जाएंगे, तो अगर लेट, यही मतलब लेट उठने की मेरी आदत रहेगी ना कि जैसे छः बजे उठें, सात बजे उठें, आठ बजे उठें, तो ऐसे अगर हम उठेंगे तो पता लगेगा मेरे मम्मी पापा का नाम आएगा। क्या बोलेंगे हमारे ससुराल वाले? यही बोलेंगे कि इसके मम्मी पापा इसको कुछ भी नहीं सिखाए हैं, इतने लेट लेट तक सोती है। मतलब कोई भी बात आएगी ना तो डायरेक्ट मम्मी पापा के ऊपर आएगी इल्ज़ाम। तो इसीलिए हम सभी लोगों से बोलेंगे, जो भी लेडीज़ हैं सबसे बोलेंगे, जिनकी शादी हो गई है उनको भी, और जिनकी शादी नहीं हुई है उनसे भी हम यही बोलेंगे कि थोड़ा सुबह में जल्द उठना चाहिए। चार बजे उठ जाओ, पाँच बजे उठ जाओ, सारा काम कर लो, यही आदत बनी रहेगी। हमेशा कहीं भी रहेंगे जल्द से उठ के अपना काम कर लेंगे, कोई कुछ कहने का चांस नहीं पाएंगे। तो इसीलिए दोस्तों, आप लोगों को तो पता ही है, हम अपने घर पे नहीं हैं। वीडियो बनाने की वजह से मैं घर से दूर आई हूँ और रूम लेके रहती हूँ, मैं भाड़े पे रहती हूँ दोस्तों। तो आप लोग समझ सकते हो, एक लेडीज़ होके रूम लेके रहती है भाड़े पे, कितनी सारी प्रॉब्लम आती जाती रहती हैं। पर क्या करें, यही उम्मीद लगा के हम हैं कि हमारे दोस्त कभी हमको सपोर्ट करेंगे और हमारा वीडियो वायरल होगा, हम आगे बढ़ेंगे, हमसे सब लोग मिलने आएँगे तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। घर पे थे ना दोस्तों, घर पे भी बनाते थे वीडियो तो पता रहता था मतलब गाँव वाले हमारे बहुत डिस्टर्ब हमको करते थे, कहते थे वीडियो बना रही है, इसकी कोई इज़्ज़त नहीं मतलब बहुत कुछ सारा बोलते थे, बट हम इग्नोर मारते थे, इग्नोर मारते थे। अब आप लोगों को तो पता ही है, आपके सामने कोई बात बार बार आएगी तो आपको दिक्कत तो होनी ही है। तो इसीलिए हम सोचें घर से दूर हो जाएँगे, अपना काम करेंगे, जब आगे बढ़ जाएँगे तब उसके बाद अपने गाँव में आएँगे। तो दोस्तों एक साल हो गया है, पर अभी तक हम अपने घर पे नहीं गए हैं, जो कि हम घर पे अपने रहते थे, घर से हम कहीं भी नहीं जाते थे, पूरे दिन अपने घर पे काम करते रहते थे, सिलाई सिखाते थे, ब्यूटी पार्लर सिखाते थे और जो भी मतलब घर का काम रहता था सारा काम करते थे, मम्मी पापा का सेवा करते थे, सब सारा चीज़ करते थे, कहीं नहीं जाते थे। और आज पहली बार ऐसा हुआ कि हम अपने घर से दूर हैं, एक साल हो गया अपने घर पे नहीं गए हैं। यही उम्मीद लगाए बैठे हुए हैं कि आप लोग एक दिन हमको सपोर्ट करेंगे और हम आगे बढ़ेंगे, फिर अपने घर पे जाएँगे। तो सभी लोग जल्दी से उठिए, अपना काम कीजिए जल्दी से, और यही आदत बना के रखिए कि जल्दी उठेंगे, काम करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके मम्मी पापा का भी नाम होगा, आपका भी नाम होगा, आपको कोई लोग कुछ नहीं कभी कह पाएँगे। तो हमारा खाना देखिए बन के रेडी हो गया, सारा खाना रख भी दिए, गैस चूल्हा था उसको भी साफ़ कर दे रहे हैं। और दोस्तों देखिए अब साफ़ कर दिए थे, उसके बाद कपड़े से पोंछ दिए उसको, ताकि मतलब उसमें मुरचा ना लगे गैस चूल्हे में, तो इसीलिए लगा दिए। फिर बर्तन की धुलाई कर रहे हैं, कर दिए, अभी यहाँ पे रख देते हैं। तो दोस्तों बहुत ऐसा काम रहता है जो कि मतलब जल्दी जल्दी करना पड़ता है। यहाँ पे देखिए मेरे को गेहूँ उतारना था तो ऊपर था ना, तो ऊपर था उतार नहीं पा रही थी, पर फिर भी लटका के उठाए हैं। और यहाँ पे देखिए सिर पे रखे हुए हैं, लेके आ रहे हैं बाहर, तो क्योंकि आटा ख़त्म हो गया हमारा, तो हम सोचें दे दें पीसने के लिए, एकदम से ख़त्म हो गया है, थोड़ा सा आटा है, शाम को बनाएंगे तो ख़त्म हो जाएगा। तो अभी यहाँ पे देखिए छत पे लेके आएंगे गेहूँ, फैलाएंगे, क्योंकि गेहूँ धुल के हम रखे थे तो मतलब वो क्या कहते हैं नरम हो गया, कड़ा नहीं है, तो पिसाएंगे तो आटा अच्छा नहीं होगा, तो इसीलिए फिर से हम सूखने के लिए डालेंगे छत पे। और छत पे बहुत सारा कचरा हो गया था, सब लोग मतलब धान दाए थे, इसीलिए तो हम झाड़ू लगा देंगे, उसके बाद में गेहूँ डाल देंगे सूखने के लिए। तो यहाँ साल है, इसी पे डालेंगे सूखने के लिए, क्योंकि नीचे ने नहीं डालेंगे सूखे, वो क्या कहते हैं छत गंदा था ना, तो झाड़ू लगा दिए, फिर भी पानी से पोछा इसको मारते हैं, फिर हम गेहूँ डालते हैं छत पे। तो पोछा नहीं लगाए हैं क्योंकि टाइम नहीं है दोस्तों, और सारा काम करना है हमको, और ये क्या कहते हैं, छत धुलेंगे तो सूखेगा नहीं क्योंकि बज गया है ग्यारह और अभी सुबह से हम काम ही कर रहे हैं। तो दोस्तों, बहुत सारा काम रहता है लड़कियों को करना रहता है और बहुत ऐसे लोग रहते हैं जो कि बोलते हैं लड़कियों को कि लड़कियों को कोई काम नहीं रहता, बस खाली खाना बनाओ, खिलाओ, सो जाओ, बैठो, आराम करो अच्छा रहता है। नहीं नहीं अच्छा रहता। देखो, लड़कों को भी काम रहता है, लेकिन लड़कियों को बहुत ज़्यादा काम रहता रहता है, क्योंकि सबका ध्यान रखना पड़ता है उनको। अपने घर पे रहेंगी तो भी और ससुराल जाएँगी तो भी सबका ध्यान रखना पड़े, पड़ता है। सबका कपड़ा धुलो, सबको टाइम टाइम से खाना खिलाओ, टाइम से पानी दो, टाइम से खाना बनाओ, टाइम से कपड़ा धुलो मतलब बहुत सारा काम रहता है लड़कियों को। पर जो ये सब बात बोलते हैं कि लड़कियों को कोई काम नहीं रहता, उनकी गलत फहमी रहती है वो। तो दोस्तों, हम तो यही जानते हैं, काम करोगे, मस्त रहोगे अच्छा रहोगे, कोई लोग कुछ कह भी नहीं पाएँगे आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और हमेशा मतलब आप सही सलामत रखेंगे, आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। बस यही हमारा।